Hello guys, welcome back to my channel kitchen Gunjan की। और आज मैं बनाने वाली हूँ केक विद रबड़ी। आप देख सकते हो ये कितने अच्छे से बनके तैयार हो गई है और इसके कलर भी बहुत अच्छे आए हैं। तो इसको बनाना शुरू करेंगे। इसको मैं कट करके दिखा देती हूँ, इसके कलर कितने अच्छे हैं, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे इसको बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है केक और ब्राउनी। जो भी मेरे पास था ना, ये ब्राउनी के दो पीस पड़े हैं। इस तरह के केक दो हैं, ये सूजी का है, ये वाला केक आटे का है। तो इस तरह से जो भी मेरे पास केक पड़े थे मैं उनसे एक dessert तैयार कर रही हूँ। अगर आपके पास केक नहीं है तो आप फ्रूट केक का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं दूध को चढ़ा दूँगी गैस पे, इसको अच्छे से कुक करेंगे, इसकी हम रबड़ी बनाएंगे। तो यहाँ पे एक लीटर के करीब ये दूध है और फुल क्रीम मिल्क है ये। तो यहाँ पे मैंने इसको ना उबाल लिया था और उबालने के बाद जो भी मलाई आती है वो भी मैंने इसमें ऐड कर दी है। अगर हम मलाई नहीं डालेंगे ना तो ये अच्छे से रबड़ी बन के तैयार नहीं होगी। तो इस तरह से इसमें उबाल आ गया है और इसको अच्छे से कुक करते जाएंगे तब तक ये अच्छे से कुक नहीं हो जाती। इसको हमें बिल्कुल आधा कर देना है, आधे से भी कम कर देना है। दूध को अच्छे से गाढ़ा होने देना है। ये देख सकते हो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कुछ एक बादाम, आप अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। और इलायची के सीड्स मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं, इलायची पाउडर भी डाल सकते हो आप। और इसको अच्छे से चलाते रहेंगे। इसको हम मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे। अब मैं यहाँ पे बना लेती हूँ एक सिरप। चाश चार चम्मच मैंने चीनी ले ली है और आधी कटोरी के करीब मैं इसमें पानी डालूंगी। तो ये बस चीनी को मेल्ट करना है, घोलना है, एक सिरप तैयार करना है। इसमें कोई तार वगैरह की हमें ये चाशनी नहीं बनानी है। तो यहाँ पे इसमें एक मिलाई आ गई है, यानी कि एक लेयर आ गई है। आप देख सकते हो ये ही लेयर होती है जो रबड़ी में लच्छे बनाती है और ये लच्छे बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो इस तरह से रबड़ी बनके तैयार होती है। इसको बोलते हैं एक लच्छेदार रबड़ी। आप देख सकते हो यहाँ पे चीनी घुल गई है और थोड़े से अभी चीनी के दाने बचे हैं। तो ये जब तक घुलते हैं तब तक मैं इनको और कुक करूँगी। अब ची मैंने चाशनी में कुछ भी ऐड नहीं किया है क्योंकि मैं दूध में ही जो हम रबड़ी बना रहे हैं उसमें ही केसर के धागे ऐड कर रही हूँ दूध में डाल के। और मैंने इलायची पाउडर भी इसी में ऐड किया है, इसीलिए मैंने उसमें कलर नहीं दिया है क्योंकि कलर देने का कोई फ़ायदा नहीं है। अब केक में ऑलरेडी अपने कलर्स हैं तो वही रखे हैं मैंने। और केसर मैंने रबड़ी में ऐड कर दिया, इसलिए मैंने केक केसर भी उसमें नहीं डाला है। अब मैंने रबड़ी में ना चीनी दो चम्मच डाली है क्योंकि मैंने सिरप भी बनाया है और केक भी थोड़ा सा जो उसमें शुगर होती है वो मीठा होता है, इसीलिए आप शुगर का अपने अकॉर्डिंग ध्यान रख सकते हो, उसी के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हो। तो ये चाशनी बनके तैयार हो गई है।
अब यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है, आप यहाँ पे पैन ले सकते हो। पैन में मैं घी डाल दूँगी, यानी कि कढ़ाई में मैंने घी डाला है और घी अच्छे से डाल देना है ताकि हमारे जो केक है ना वो अच्छे से सिक जाएँ। इस तरह से मैं इनके केस सेकूँगी इनको। अगर आप इनके पीसेस करना चाहते हैं छोटे छोटे तो वो भी कर सकते हो। इस तरह से हम इनको सेक लेंगे। इनको लो फ्लेम पे सेकिएगा तभी ये अच्छे से सिकेंगे, वरना ओवर कुक हो जाएँगे और जल्दी ही जल जाएँगे। तो इनको बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें कुक करना है। अब जो भी यहाँ पे स्क्वायर में था ना तो मैंने उसके दो पीस कर दिए हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मोटा सा नज़र आ रहा था, थोड़ा उसका क्यूब टाइप का एक शेप था, इसीलिए मैंने उनको दो दो पीस में डिवाइड किया है। इससे अच्छे ये सीख पाएँगे, अदरवाइज़ ये सीख नहीं पाते। और यहाँ पे मैं इनको पलट दूँगी ताकि ये दोनों तरफ से अच्छे से कुक हो जाएँ। अगर आपको घी कम लगे तो आप इसमें बटर भी यूज़ कर सकते हो। बटर से इनको अच्छे से कुक कीजिए ताकि ये थोड़े ब्राउन हो जाएं। आप देख सकते हो ये कितने अच्छे से कुक हो गए हैं, तो इनको हम अब निकाल लेंगे। मैं इसी बोल में डाल रही हूँ इनको। ये देख सकते हो कितने अच्छे से कुक हो गए हैं ये। ब्राउनी भी, ब्राउनी के अंदर जो घी गया है ना वो अच्छा टेस्ट दे रहा है एक तरह से। अब यहाँ पे देख सकते हो ये रबड़ी भी कितने अच्छे से कुक होती जा रही है। अभी हम थोड़ा सा इसको और कुक करेंगे क्योंकि रबड़ी थोड़ी गाढ़ी होती है। अगर आप देखेंगे तो रबड़ी गाढ़ी ही अच्छी लगती है, लेकिन मैं यहाँ पे हल्का सा इसको पतला रखूँगी, बहुत हल्का सा पतला। और ये देख सकते हो बन के तैयार हो गई है। इसको सर्व कर लेते हैं और थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तो आप देख सकते हो कितने मैंने इसकी कंसिस्टेंसी रखी है। इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे तो ये अपने आप गाढ़ी होती चली जाएगी। बाकी आप इसको थोड़ा सा और कुक करोगे तो ये और गाढ़ी हो जाएगी तो और अच्छा टेस्ट देगी। अब यहाँ पे मैं केक को इस तरह से प्लेटिंग कर रही हूँ कि हम इसको अच्छे से लेयर दे पाएँ। अब यहाँ पे मैंने एक आटे वाला एक सूजी वाला केक रख दिया है। इसके ऊपर मैं रबड़ी ऐड कर रही हूँ, रबड़ी डाल रही हूँ। इसीलिए मैंने रबड़ी को थोड़ा पतला रखा है। आप इस रबड़ी को थोड़ा ठंडा कीजिए तो ये अच्छे से गाढ़ी हो जाएगी। मैंने एक केक के ऊपर ना थोड़ा सिरप डाला है। सिरप में मैंने केक को डिप नहीं किया है, वरना ये ज़्यादा ही चीनी चीनी मतलब मीठा ज़्यादा हो जाएगा। अब यहाँ पे ब्राउनी ऐड कर देंगे, ब्राउनी लगाएंगे ऊपर से एक लेयर देने के लिए। उसके ऊपर थोड़ा सा सिरप लगा लेंगे एक चम्मच के करीब। दूसरे पीस में भी मैं छोटी सी ब्राउनी ऐड कर रही हूँ, ब्राउनी। और यहाँ पे चाशनी डाल देंगे थोड़ी सी।
और ये रही हमारी रबड़ी की एक और लेयर। ये एकदम रसमलाई जैसा सा टेस्ट देगा, इसीलिए मैंने इसको थोड़ा सा थिक नहीं किया है। आप देख सकते हो ये बिल्कुल बनके तैयार हो गया है और ये मैं चॉकलेट से इसको गार्निश कर रही हूँ। इसका कलर बहुत अच्छा आया है। क्या आपने कभी ब्राउनी को रबड़ी के साथ इंजॉय किया है? अगर आपने किया है तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आपको आगे की नोटिफिकेशन मिलते हैं। त, आ, मिलते हैं नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय और thanks for watching my channel.